नमस्कार साथियों, स्वागत अभिनंदन GLC IAS में। इस वीडियो का मुख्य उद्देश्य ये है कि विद्यार्थी जो संघर्षरत हैं, आंदोलन में हैं, अपनी मांगों के लेके अनशन कर रहे हैं, सरकार तक अपनी बात पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं, तो अब जो एक प्रिडिक्टेड माहौल आने वाले समय में क्या हो सकता है कि निश्चित रूप से कहीं ना कहीं अब थोड़ी सी स्थितियाँ, विद्यार्थियों के जो प्रयास है वो रंग ला रहे हैं और स्थितियाँ थोड़ी सी बदल सकती है। निश्चित रूप से मुझे भी लगता है अब कि चीज़ें थोड़ी सी ठीक ठाक होने का समय शायद आ गया संभवतः। संभव रूप से जो चीज़ें प्रतीत होती है वो क्या होती है, उस चीज़ के बारे में अपन देखते हैं कि संभावित रूप से क्या है कि आयोग जो है किस तरह की रणनीति अपना सकता है। क्योंकि इस वीडियो को बनाने के पीछे जो हालांकि है तो ये पूरा संभावनाओं पे आधारित, लेकिन समाचार पत्रों में जो न्यूज़ आ रही है, आयोग की तरफ से जो व्यक्तित्व आ रहे हैं, जो अपन यूट्यूब वगैरह पे, लल्लन टॉप पे भी देखा अपन लोगों ने, ठीक है, उससे मुझे लगता है कि आयोग ये रणनीति बना सकता है कि 87% के ऊपर वो अपने रिजल्ट को घोषित कर सकता है। ठीक है, जो बचा हुआ 13% है वो उसको रिजर्व रख सकता है कि भाई जब हाई कोर्ट का डिसीजन आ जाएगा या जो भी आगे होगा, लेकिन तब तक इस, इस पदमान पर क्या कर दिया जाए, जो प्रक्रिया है उनको आगे बढ़ा लिया जाए। अब यहाँ सबसे बड़ा आयोग का जो मुद्दा आता है कि आयोग किस तरह की प्रक्रिया अपना सकता है, क्या-क्या चीज़ें अपना सकता है, किस-किस एग्ज़ाम को लेके, ये जानना बहुत ज़रूरी है। और क्या ऐसी चीज़ें हैं। पहली चीज़, विद्यार्थियों के प्रयास, जो संघर्षरत विद्यार्थी है उनके प्रयास कहीं ना कहीं आयोग पर दबाव क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है, और बार-बार आयोग के व्यक्तित्व भी ये आ रहे हैं कि भाई बहुत जल्दी हम चीज़ें ठीक करने का प्रयास कर रहे हैं। निश्चित रूप से उन विद्यार्थियों का ये संघर्ष जो है वो प्रयास जो है निश्चित रूप से रंग लाने वाला है। दूसरा जो मुझे लगता है कि चूँकि नवंबर 2023 में इलेक्शन है, ठीक है, तो इसका एक चीज़ का ये फ़ायदा हम लोगों को बहुत अच्छे से लगता है कि निश्चित रूप से सरकार कभी भी युवाओं को या अपनी जनता को नाराज़ नहीं रखना चाहेगी। इस कारण से वो स्वयं भी चाहेंगे कि इन प्रक्रिया को वास्तव में सही ढर्रे पे ला दिया जाए। उसके साथ ही चूँकि आरक्षण वाला जो मुद्दा है उसी की वजह से मुख्य रूप से प्रक्रियाओं में अंतर आ रहा है, रुकी हुई है, तो उसको लेकर तो क्या है कि कार्रवाई जो न्यायालय की वो चला करेगी। अब आयोग के संभावित जो कदम है वो कदम क्या-क्या हो सकते हैं, उन कदमों पे अपन बात करते हैं। आयोग का जो पहला कदम होगा वो मुझे लगता है कि वो कैलेंडर को अपडेट करेंगे। कैलेंडर अपडेट करके एक बार सारा शेड्यूल जो है वहाँ पे देने का प्रयास करेंगे कि भाई जो 2019 है इसकी मुख्य परीक्षा का जो भी वापस से आयोजन होना है किस तरह से होगा, इसको लेके तो आयोग में अभी तक भी थोड़ा विचार विमर्श मंथन चल रहा है। कहीं ना कहीं उन्होंने डेटा एनालिसिस किया होगा कि कितने बच्चे इससे प्रभावित हो रहे हैं, नहीं हो रहे हैं, तो उसके बेसिस पे वो चीज़ें करेंगे। लेकिन कैलेंडर वो अपडेट कर देंगे, उसमें संभवतः ऐसा संभव है कि फेब के एंड के आसपास वो लोग जो हैं फेब मार्च 2019 का जो पुनः जो मुख्य परीक्षा है उसके बारे में वो निर्णय ले सकते हैं। उसके साथ ही इसके एक महीने के गैप के आसपास 2021 जो है उसकी मेंस का भी वो निर्णय कर सकते हैं। ठीक है, कैलेंडर अपडेट के साथ ही जो आयोग है अगला कदम जो उठाएगा वो क्या करेगा, 2019 का जो मामला है, 2019 की जो mppsc है उसको लेके सबसे पहले निर्णय कर सकता है कि 2019 जो mppsc है उसका प्री का फिर से एक फ्रेश रिजल्ट जारी करे। रिजल्ट जारी करने के बाद वो मुख्य परीक्षा के बारे में निर्णय करें। मुख्य परीक्षा के बारे में वो किस प्रकार का विकल्प अपनाते हैं, क्या चीज़ें अपनाते हैं, इस बारे में अपन अभी ज़्यादा असमंजस की स्थिति सबके सामने, आयोग के खुद तो आयोग के सामने है। कितने बच्चे प्रभावित होते हैं, हताहत होते हैं, जो होते हैं, उस आधार पर आयोग जो भी निर्णय ले, लेकिन सबसे पहले 2019 का निराकरण वो करेंगे। इसके साथ ही 2021 जो है उसकी जो प्री का रिजल्ट है उसको लेके भी आयोग आगे बढ़ सकता है। और 2020 का मेंस इसके बाद वो उस पर निर्णय कर सकते हैं, इसके परिणाम को लेकर क्या चीज़ें करनी है, किस तरीके से करनी है, वो सारी चीज़ें। इसके साथ ही दिसंबर जो आपका एंड है, 31 दिसंबर से पहले पहले जो 2022 की प्री है, जो एक वर्ष पहले से पीछे चल रही है, उसका नोटिफिकेशन भी वो जारी कर सकते हैं। ठीक है, और ये सब कुछ संभव हो पा रहा है विद्यार्थियों के संघर्ष के कारण, सरकार तक अपने शासन तक अपनी आवाज़ पहुंचाने के कारण। तो बहुत जल्दी स्थितियां मुझे लगता है कि बिल्कुल धीरे से ढर्रे पे आ जाएगी, स्थितियां सुधर जाएगी। आप सब लोगों का संघर्ष निश्चित रूप से रंग लेकर आएगा। सभी साधुवाद के पात्र हैं जिन्होंने विद्यार्थी हित में कुछ चयनित बच्चों ने, जो भी बच्चे जो सहयोग कर रहे हैं, उन सबने मिलकर वहाँ तक पहुँचने का प्रयास किया, सरकार तक अपनी बात को पहुँचाने का प्रयास किया है। और निश्चित रूप से मुझे अभी तक भी, मैं जहाँ तक मेरी उम्र जितनी ज़्यादा तो नहीं है, लेकिन जितना मेरा अनुभव रहा है, जब जब युवा ने आवाज़ उठाई है तो निश्चित रूप से सरकारों को झुकना पड़ा है, ये एक निश्चित सी बात है। और मध्य प्रदेश में जो ये आंदोलन विद्यार्थी कर रहे हैं, उसकी सबसे प्यारी बात है कि वो संवैधानिक मर्यादाओं की पूर्ण पालना के साथ एक प्रशासनिक अधिकारी की बातें पूरे आंदोलन को उन्होंने रखा है कि वो अपना प्रोटेस्ट इस तरह से रख रहे हैं जो सरकार को अपनी बात कहने तक सीमित है, सरकार तक अपनी बात पहुंचाने तक सीमित है। ऐसा नहीं है कि किसी प्रकार की ऐसी दुर्घटना घटना जो निश्चित रूप से आ, किसी के करियर के लिए विरुद्ध हो। तो ये मेरे को बहुत बढ़िया बात लगी कि संवेदनाओं के साथ अपनी बात को पहुंचाना, गांधीवादी रास्ता अपनाना, साधन और साध्य दोनों को पवित्र रखना, ठीक है, उद्देश्यों की पूर्ति बराबर रखना, किसी भी प्रकार का राजनीतिकरण नहीं होने देना, ये इस आंदोलन की सबसे प्यारी बात रही। शायद ही बहुत कम ऐसे आंदोलन रहे होंगे जो इन सारे तत्वों के साथ आगे बढ़ पाए। तो निश्चित रूप से उसका लाभ मिलेगा। और इस तरह की एक जो प्रोसेस है आप लोगों के सामने आने वाले कुछ दिनों में, हो सकता है 20 से 30 दिन लगे, 40 दिन लगे, लेकिन 20 से 30-40 दिनों में मुझे लगता है कि ये ये प्रक्रिया जो आयोग है वो संपादित करने का पूरा प्रयास निश्चित रूप से करेगा।
आज के दैनिक भास्कर डिजिटल जो पेज है उस पर मैंने भी ये न्यूज़ देखी कि 87 परसेंट के ऊपर जो है जारी कर सकता है आयोग रिजल्ट वगैरह सारी। तो निश्चित रूप से आप लोग अपनी तैयारी में जुट जाएं। हो सकता है ये दीपावली हमारे लिए बहुत सारी खुशियाँ लेके आए और सरकार जो है सही दिशा में सही कार्यों को सही तरीके से आगे बढ़ाने का पूरा प्रयास करे। हमेशा संविधान में और सरकार में विश्वास बना के चलना है, चीज़ें समय के साथ ज़रूर ठीक हो जाएंगी और निश्चित रूप से बाकी सारी चीज़ें ठीक है। आप अपनी पढ़ाई पे भी पूरा ध्यान देवें, सभी को सहयोग करें, सकारात्मक हमेशा बने रहे, क्योंकि पॉजिटिविटी हर युद्ध की विजय का एक आधार है। तो सकारात्मकता अपने अंदर हमेशा बनाए रखें। बहुत बहुत धन्यवाद साथियों, बहुत बहुत धन्यवाद।